गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे sense organs of Pila. Pila के सभी सिस्टम्स का डिटेल डिस्कशन हम कर चुके हैं। यह अंतिम भाग है और इसी के साथ पाइला एनिमल की डिटेल स्टडी आज यहाँ समाप्त हो जाएगी। सेंस ऑर्गन या संवेदी अंग पाइला की बॉडी को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग विभिन्न प्रकार की संवेदनाएँ ग्रहण करने और उसी अनुसार उसे अपने आप को अनुकूलित करने के लिए जो ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, उन्हें संवेदी अंग या सेंस ऑर्गन्स ऑफ़ पाइला कहा जाता है। पाइला, जैसा कि हमें पता है, एम्फीबियन है, जल और थल दोनों ही जगहों पर रहता है तो इसमें कई प्रकार के संवेदी अंग उपस्थित होते हैं। पहला संवेदी अंग जो है, उसे ऑस्फेरिडियम के नाम से जाना जाता है। One pair of eyes, head region पे पाए जाने वाले एक जोड़ी नेत्र, फुट रीजन में पाई जाने वाली विशिष्ट संरचना स्टेटोसिस्ट, जिसे हमने इससे पहले फाइलम एनेलिडा के प्रॉन में भी पढ़ा था, और इसके साथ साथ हेड रीजन पर पाए जाने वाले टू पेयर ऑफ़ टेंटिकल्स जो हैं, मुख्य संवेदी अंग का कार्य करते हैं। यहाँ जो चित्र आप देख पा रहे हैं, ये ऑस्पेरिडियम नामक संवेदी अंग का है, जो कि मेंटल कैविटी के राइट साइड में पल्मोनरी चैम्बर के नीचे की तरफ़ न्यूकल पाली के पास उपस्थित एक लीफ लाइक पत्ती नुमा संरचना होती है। इसकी डिटेल फ़ंक्शन के बारे में अभी हम जानेंगे। ऑस्पेरिडियम संवेदी अंग, जैसा कि मैंने आपको बताया, लेफ़्ट सूडोपोडियम पल्मोनरी सेक के नीचे की तरफ़ जो प्रेजेंट होता है, वहाँ पर यह संरचना उपस्थित होती है। हमने डायग्राम में देखा, देखने में पत्ती नुमा लीफ लाइक, लंबाई के हिसाब से six to seven millimetre length होता है, बाईपेक्टिनेट होता है, अर्थात सेंट्रल एक्सिस के दोनों तरफ़ small hair like structures present होते हैं और ये जो स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, इनकी संख्या 22 से 28 तक होती है, जिन्हें लैमिली कहा जाता है। अंदर की तरफ़ ये स्ट्रक्चर जो होता है, इसमें एक नर्व का कनेक्शन यहाँ पर होता है, जो कि लेफ़्ट प्लूरल गैंग्लियन से निकलने वाली तंत्रिका होती है। कार्य ऑस्फेरिडियम जो होता है, ये मुख्य रूप से यहाँ पर बॉडी में एंटर करने वाला जो वाटर, जो कि लेफ़्ट सूडोपोडियम के थ्रू एंटर करता है, श्वसन क्रिया को संपादित करने के लिए उसकी केमिकल टेस्टिंग करने का कार्य इस ऑस्फेरिडियम का होता है।
दूसरे संवेदी अंग की बात करते हैं, एक जोड़ी नेत्र पाइला के हेड रीजन पर प्रेजेंट होते हैं। वहाँ पर आइज़ के नीचे टू स्टॉक्स प्रेजेंट होते हैं। टू स्टॉक के साथ ये जो आइज़ यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, इन स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर्स को ओमेटोफोर्स कहा जाता है और इन्हीं के ऊपर आइज़ प्रेजेंट होती है। प्रत्येक आँख जो होती है ब्लैक राउंड कलर का स्ट्रक्चर होती है। अगर हम इसका सेक्शन काट करके देखते हैं तो यहाँ पर एक central sac like structure present होता है, जिसे ऑप्टिकल वेसिकल या ऑप्टिक कप कहा जाता है। आई का निर्माण जो होता है वो एक्टोडर्म स्तर के द्वारा होता है। आई के साथ जुड़ने वाला जो तंत्रिका तंत्र का भाग है उसे ऑप्टिक नर्व या दृक तंत्रिका के नाम से जाना जाता है। अभी हमने बात की ऑप्टिक कप की। उस ऑप्टिक कप वाला जो रीजन होता है, वेसिकल जो होता है, उसमें लेंस उपस्थित होता है। इनर सरफेस जो है सेक का, वो रेटिना को भी प्रदर्शित करता है। रेटिना में पाई जाने वाली कोशिकाएँ जो होती हैं वो विजुअल सेल्स होती हैं। इसके साथ साथ कुछ यहाँ पर सपोर्टिंग सेल्स भी उपस्थित होती हैं। यहाँ पर ओमेटोफोर्स की सहायता से आइज का निर्माण होता है। तो यहाँ पर पाइला में भी जो इमेज बनती है वो धुंधली इमेज होती है, स्लाइटली आइडिया देती है, क्लियर कट इमेज बनाने की क्षमता इसकी आँखों में नहीं पाई जाती है। ये डायग्राम देखिए, ये पाइला के आई रीजन का सेक्शन है, जिस सेक्शन के अंदर हम लेंस वाले भाग को देख पा रहे हैं। लेंस वाले भाग के पास रेटिना उपस्थित है और ये कप लाइक स्ट्रक्चर जो बड़ा ओवल शेप का दिखाई दे रहा है, इसे ऑप्टिक वेसिकल कहा जाता है। नीचे की तरफ ऑप्टिक नर्व यहाँ पर जुड़ी हुई है और इसके साथ साथ कॉर्निया के दो स्तर हम यहाँ देख पा रहे हैं, आउटर कॉर्निया और इंटरनल कॉर्निया। तो इस तरीके की संरचना अगर हम आई का सेक्शन काटते हैं तो उसे हमें दिखाई देती है। अब बात करते हैं अगले महत्वपूर्ण अंग स्टेटोसिस्ट की। ये जो चित्र आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये स्टेटोसिस्ट, जिसे संतुलन पुट्टी भी कहा जाता है, यह संरचना हमने प्रॉन में भी पढ़ी थी। एक गोलाकार संरचना जिसके मध्य में कुछ सैंड पार्टिकल्स, कैल्शियम कार्बोनेट के पार्टिकल्स उपस्थित होते हैं, जिन्हें स्टेटोकोनिया कहा जाता है। चारों तरफ यहाँ पर एक कैप्सूल का आवरण प्रेजेंट है। संयोजी ऊतक से चारों तरफ ये संरचना घिरी रहती है और यहाँ पर भी तंत्रिका तंत्र के द्वारा इसका संबंध होता है। और ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो होता है वो बेसिकली एनिमल के फुट रीजन में प्रेजेंट होता है।
तो जैसा कि अभी हमने डायग्राम में देखा, पीडल गैंग्लियन जहाँ उपस्थित होता है, यानी कि पैर वाले भाग में, फुट वाले रीजन में पाए जाने वाला जो तंत्रिका गुच्छक है, उसके साइड के अंदर दो स्टेटोसिस्ट ये प्रेजेंट होते हैं। पियर शेप की बॉडी होती है, होलो बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है। चारों तरफ अभी हमने देखा संयोजित का आवरण उपस्थित होता है, जो उसका ओरिजिन जो होता है वो एक्टोडर्म स्तर के द्वारा होता है। यहाँ पर सेक वाला रीजन जो होता है इसमें तरल पदार्थ भरा हुआ होता है और उस फ्लूइड के अंदर पर्टिकुलर कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए पार्टिकल्स उपस्थित होते हैं, जिन्हें स्टेटोकोनिया कहा जाता है। नर्व पीडल गैंग्लियन से आने वाली इसके साथ जुड़ी हुई होती है। इसका मुख्य कार्य जब जंतु पानी के आसपास की जमीन पर चलता है तो बॉडी का संतुलन बनाए रखना इसका मुख्य कार्य होता है। जैसे ही सरफेस में कोई प्रॉब्लम होती है तो स्टेटोकोनिया पार्टिकल्स जो हैं उनमें वाइब्रेशन होता है, तंत्रिका तंत्र तक सूचना जाती है और एनिमल अपनी बॉडी को बैलेंस कर लेता है। अब बात करते हैं अगले प्रकार के संवेदी अंग जिन्हें टेंटिकल्स कहा जाता है। हमने पाइला के डायग्राम में देखा था हेड रीजन के ऊपर two pair of tentacles present होते हैं। प्रथम जोड़ी जो टेंटिकल्स होते हैं उन्हें सिफेलिकल टेंटिकल्स कहा जाता है। ये कोई विशिष्ट कार्य को संपादित नहीं करते हैं। दूसरी जोड़ी टेंटिकल्स जो होते हैं वो ट्रू टेंटिकल्स होते हैं और ये एनिमल के स्पर्श संवेदी अंग होते हैं। तो इस तरीके से ये थे पाइला में पाए जाने वाले विशिष्ट संवेदी अंग और इसी के साथ पाइला की सामान्य आकारिकी, उसके पश्चात उसमें पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के तंत्रों का विवरण हम आज यहाँ समाप्त करते हैं। अगले सेशन में फाइलम मोलास्का का एक नया स्पेसिमेन हम पढ़ेंगे जो कि यूनियो के नाम से जाना जाता है। धन्यवाद।